हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel power of maths academy. दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि हम supertet के लिए मैथ्स के क्वेश्चन की प्रैक्टिस सीरीज कर रहे हैं दोस्तों, जिसमें हमने नंबर सिस्टम के दो क्लास पढ़ लिए हैं। आज दोस्तों हम बात करेंगे तीसरे क्लास की। तो दोस्तों बहुत ही ध्यान से समझिएगा हर एक बात को, क्योंकि नंबर सिस्टम के सवाल जो है ना आपके एग्जाम में आते ही आते हैं। तो मेरा सपना सिर्फ एक ही है कि कोई भी चैप्टर का सवाल अगर आपके एग्जाम में आएगा ना तो इस सेशन से बाहर नहीं जाने वाला है, इतनी मैं गारंटी देता हूं। तो दोस्तों आज का पहला सवाल आपके सामने क्या कह रहा है, बहुत ही ध्यान से समझिएगा कि यदि आपके सामने ये नंबर दे रखा है ना, कह रहा है कि नौ से विभाज्य है बच्चा, तो बताना ये है कि स्टार के स्थान पर जो अंक होगा वह क्या होगा। आप मुझे तो सबसे पहले आप एक चीज़ समझना होगा कि नौ से विभाज्य है यानी कि नौ की डिविजिबिलिटी आपको पता होनी चाहिए। आप मुझे तो नौ की डिविजिबिलिटी होती क्या बच्चा, जो भी नंबर दिया जाए ना उनके अंकों का जोड़ कर दो बस। Sum of digit, sum of digit जो होगा बच्चा वो हमारा किससे करना चाहिए, आपको अगर नौ की चेक कर रहे तो नौ से करना चाहिए, यही हमारी नौ की डिविजिबिलिटी हो जाती है। इतनी बात समझ गए। अब आपको कुछ करना ही नहीं, आपके सामने नंबर क्या लिखा है बच्चा, आप कहोगे फाइव लिखा है, फोर लिखा है, थ्री लिखा है, टू लिखा है, स्टार लिखा है और सेवन लिखा है। अगर ये नंबर नौ से विभाज्य है ना बच्चा, तो आप मुझे तो इनके अंकों का योग भी हमारा नौ से करना चाहिए, यही तो हमारी डिविजिबिलिटी कहती है। तो हम सबसे पहले जोड़ लेते हैं, सात दो कितना होता है नौ, नौ तीन बारह, बारह चार सोलह, सोलह पाँच कितना होता है बच्चा, आपको इक्कीस होता है। अब इक्कीस प्लस करेंगे, ये स्टार को भी जोड़ेंगे ना, क्योंकि स्टार की जगह पर कोई ना कोई मान होगा। आप मुझे बताओ इक्कीस प्लस स्टार यानी कि स्टार की जगह पर ऐसा क्या होगा जो कि नौ से कट जाएगा जोड़ने के पर। इतनी बात समझ गए। अब स्टार का मान कहाँ से देखोगे, आप कहोगे ऑप्शन से देखेंगे। देखो जीरो रखेंगे, देखो इक्कीस नौ से कटता है, आपको नहीं कटता है। एक रखेंगे तो इक्कीस प्लस एक कितना हो जाएगा बाईस, नौ से कटता है, आप कहोगे नहीं कटता है। Option number A, option number B खत्म हो गया। आप कहोगे छः रखते हैं तो इक्कीस प्लस छः कितना होता है, आप कहोगे सत्ताईस होता है, और सत्ताईस बच्चा हमारा नौ से कट जाता है, क्योंकि नौ तिया कितना होता है सत्ताईस, यानी कि नौ से कट रहा है तो बच्चा स्टार की जगह पर क्या होना चाहिए, आप कहोगे सिक्स होना चाहिए। Option number C is the right answer. आप कहोगे ऑप्शन नंबर डी को चेक कर लेते हैं, देखो इक्कीस प्लस नौ कितना होता है तीस, तीस जो होता है बच्चा वो हमारा नौ से नहीं करता, इसका मतलब स्टार की जगह पर नौ नहीं हो सकता है। इसका मतलब स्टार की जगह पर क्या हो सकता है, आप कहोगे ऑप्शन नंबर सी यानी कि six is the right answer. ये सवाल जो इस टाइप के सवाल होते हैं ना, ये सवाल ओरली किया करो। अभी मैंने आपको लिखकर समझा दिया प्रोसेस इसका है क्या एक्चुअली में। I hope दोस्तों आपको समझ में आया होगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर दो की। तो दोस्तों ये रहा क्वेश्चन नंबर दो, बहुत ही आसान सवाल है। क्या कह रहा है कि वह सबसे छोटी संख्या जिसे सड़सठ सौ नौ में जोड़ने पर योगफल नौ से विभाजित होता है तो होगी संख्या। आप संख्या बताओ क्या करना है, नौ से विभाजित होता है सड़सठ सौ नौ जो लिखा है ना, इसमें मैं क्या जोड़ूंगा? आपको कुछ नहीं, नौ से अगर विभाज्यता का नियम पता है तो हमको अंकों का जोड़ कर लेते हैं, जो भी अंक दिए गए। आपको अगर नौ प्लस जीरो नौ बनाएगा, नौ सात कितना होता है सोलह, सोलह छः कितना होता है बाईस। आप मुझे तो इस जो नंबर आया बाईस, बाईस में मैं ऐसा क्या जोड़ूंगा कि जो नंबर्स होगा ना जोड़ने के बाद वो हमारा नौ से डिवाइड होगा, यही तो कह रहा है। आपको अगर बाईस प्लस पाँच कितना होता है, आपको अगर सत्ताईस, और सत्ताईस नौ से कट जाता है, यानी कि option number A is the right answer. बहुत ही आसान सवाल होते हैं दोस्तों, जब भी इस टाइप के सवाल आएंगे ना तो इसे आप ओरली ही किया करो। I hope दोस्तों आपको समझ में आया होगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीन आपके सामने ये रहा, बहुत ही आसान सवाल है। क्या कह रहा है कि वह सबसे बड़ी संख्या जो एन क्यू माइनस एन, जबकि एन एक प्राकृत संख्या है, के रूप की प्रत्येक संख्या को पूर्णतः विभाजित करे। आपको बताना है ऐसा कौन सा नंबर हो सकता है जो कि इस रूप को पूर्णतः विभाजित करे, और जहां पर एन है क्या आपको प्राकृतिक संख्या है। आप मुझे तो आपके सामने रूप क्या दे रखा है, आपसे कह रहा कि एन क्यू माइनस एन, और यहाँ पर बच्चा एन जो है वो क्या है, प्राकृतिक संख्या। प्राकृतिक संख्या क्या होती आपको एक से स्टार्ट होती वन टू थ्री, इस टाइप के नंबर्स क्या होते हैं, ये प्राकृतिक संख्या यानी कि नेचुरल नंबर्स होते हैं। तो आप मुझे बताओ एन की वैल्यू अगर आप वन रखोगे ना बच्चा, एन की वैल्यू वन रखोगे, वन का क्यूब वन माइनस वन कितना बनाएगा आपको, जीरो बनाएगा। एन की वैल्यू अगर आप दो रखोगे तो दो का क्यूब कितना होता है आपको आठ होता है, माइनस दो करोगे आठ में से दो जाएगा कितना बचेगा आपको छः बचेगा। अगर आप एन की वैल्यू तीन रखोगे, तीन त्रिका नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस माइनस तीन करोगे बच्चा कितना बनाएगा आपको चौबीस बनाएगा। तो एन की वैल्यू जब मैं वन टू थ्री रख रहा हूं तो हमारे सामने रिजल्ट जो आ रहा है जीरो सिक्स चौबीस आ रहा है। आप मुझे बताओ ऐसा कौन सा नंबर है जो पूर्णतः विभाजित करेगा इन नंबर्स को? आप कहोगे और सबसे बड़ी से बड़ी संख्या होनी चाहिए, आप कहोगे बारह हो सकता है क्या? आप कहोगे बारह अगर होता तो ये चौबीस को काट देता, लेकिन छः को थोड़े ना काट पाएगा क्योंकि ये छोटा नंबर है। इसका मतलब सबसे बड़ी संख्या बारह तो हो नहीं सकती। आप कहोगे छः हो सकती है, आप कहोगे छः से अगर भाग करेंगे जीरो में, देखो जीरो बटे छः चला जाएगा, छः बटे छः कट जाएगा, छः चौको चौबीस ये भी कट जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो सकता है। लेकिन आप मुझे तो सी और डी, ये हालांकि तीन दूनी छः होता है, ये भी कट जाएगा और ये भी काट देगा, लेकिन सबसे बड़ी संख्या की बात कर रहा है तो तीन और दो ना होकर बच्चा क्या हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। I hope दोस्तों आपको क्वेश्चन नंबर तीन बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चार की। तो दोस्तों ये रहा क्वेश्चन नंबर चार, बहुत ही आसान सवाल है। क्या कह रहा है, कुल कितनी तीन अंकीय संख्याएं छह से विभाजित होंगी। दोस्तों इस टाइप के सवाल को मैं ऐसी ट्रिक बता दूंगा ना, आप जीवन में कभी इस सवाल को गलत नहीं करोगे। सबसे पहले आपको क्या पूछा गया, आपसे पूछा गया तीन अंकीय संख्याएं। तीन अंकीय संख्याएं कहां से कहां तक हो सकती है? आपको सबसे लास्ट में जो तीन अंकीय संख्या होगी बच्चा वो कितनी होगी, नौ सौ निन्यानवे होगी। अगर मैं स्टार्टिंग में जाता हूं और कहां से स्टार्ट हो सकती है, स्टार्ट की बात नहीं करूंगा, मैं बोल रहा हूं कि सबसे पहला नंबर क्या होता है आपको एक होता है। अब एक के बाद में यहाँ क्या होता है आपको निन्यानवे होता है।
निन्यानवे के बाद में क्या होता है आपको बच्चा सौ होता है, यानी कि सौ से स्टार्ट होगी और नौ सौ निन्यानवे तक जाएंगी। लेकिन आपको बताना ये है कि कुल तीन अंकीय संख्या है जो छः से विभाजित होनी चाहिए। आप मुझे तो पहले टोटल नंबर तो देख लें कि सौ से नौ सौ निन्यानवे तक कितने नंबर्स बनेंगे। आप सबसे पहले आपको ऐसे नहीं करना है जैसे मैं बता रहा हूँ, आपको सीधा सीधा ध्यान रखना है। अगर मैं कहता हूँ कि एक से नौ सौ निन्यानवे तक कितनी संख्या होंगी, आपको अगर नौ सौ निन्यानवे ही होंगी। अगर मैं इसमें निन्यानवे वाले यानी कि निन्यानवे नंबर्स को हटा देता हूं तो मुझे मिल जाएगा, यानी कि नौ सौ निन्यानवे में अगर आप निन्यानवे नंबर्स हटा दोगे तो दो डिजिट या एक डिजिट की संख्याएं गायब हो जाएंगी। आपके सामने बचेंगी कितनी, आपको तीन डिजिट की बचेंगी। आप मुझे तो घटाने पर कितना आएगा, आपको नौ सौ आएगा। अब आपसे पूछ क्या रहा है, यानी कि टोटल तीन अंकों की संख्या कितनी आएंगी, आपको नौ सौ आएगी। अब आपसे जो कहा जा रहा है बस वैसे ही कर दीजिए। छः से विभाजित होनी चाहिए तो ऐसे नंबर्स बता दीजिए तीन अंक के कितने हो सकते हैं। आपको कुछ नहीं करेंगे बच्चा, छः से भाग कर दोगे, देखो कितनी बार आएगा। आपको अगर पंद्रह छक्का नब्बे होता है, यानी कि डेढ़ सौ ऐसे नंबर्स होंगे जो छः से विभाजित होंगे, जो भी तीन अंक की संख्याएं होंगी। इतनी बात समझ गए? आपको ट्रिक समझ में आई, आपको कैसे करना है एग्जाम में, आपको कुछ नहीं करना। सबसे तीन अंक की संख्या कहाँ तक जा सकती है, आपको नौ सौ निन्यानवे तक। आपको एक से निन्यानवे तक दो डिजिट और एक डिजिट की हो सकती है, तो निन्यानवे पद मैं नौ सौ निन्यानवे में हटा दूंगा, कितने बचेंगे आपको नौ सौ बचेंगे। अब आपसे जो पूछ रहा है उसी से भाग कर देना, और यहाँ पर भागफल ही सिर्फ लिखा जाता है, अगर शेषफल कुछ रह जाता है तो उसको नहीं लिखा जाता है, इतनी ध्यान कर लेना। देखो नौ सौ में अगर आप छः से भाग करोगे कितना आएगा, आपको डेढ़ सौ आएगा, यानी कि इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number B is the right answer. I hope दोस्तों आपको क्वेश्चन नंबर चार की ट्रिक बहुत ही अच्छी लगी होगी। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच की। तो दोस्तों ये रहा क्वेश्चन नंबर पाँच, बहुत ही आसान सवाल है। क्या कह रहा है बच्चा, चार की पावर इकसठ प्लस चार की पावर बासठ प्लस चार की पावर तिरसठ निम्न में से किससे विभाज्य है, आपको देखना होगा। आप मुझे तो आपके सामने इतनी बड़ी बड़ी पावर दिखी है ना, इनको आप सॉल्व तो कर नहीं पाओगे, तो कुछ ना कुछ आइडिया तो आपको लगाना पड़ेगा। वो आइडिया क्या है जरा ध्यान से सुनिएगा। आपको कुछ नहीं करना, आप देखो चार की पावर यहाँ कितना इकसठ, आपको कुछ नहीं करना। ओवरऑल में आपको ये देखना है कि सबसे कम पावर कहाँ पर है। आपको अगर चार की पावर इकसठ है तो बच्चा चार की पावर इकसठ ही हमको कॉमन लेना पड़ेगा, क्योंकि कम पावर ही कॉमन ले सकते हो ना आप। मुझे तो चार की पावर इकसठ कॉमन लोगे बच्चा तो कितना बचेगा, यहाँ पर एक बचेगा। आप मुझे तो ये है कितना, चार की पावर बासठ, आपने चार की पावर इकसठ कॉमन ले लिया तो बचा कितना आपको, चार की पावर एक यानी कि चार ही होता है। अब यहाँ देखो कितना है, आपको चार की पावर तिरसठ यहाँ है, चार की पावर इकसठ अगर आप कॉमन लोगे तो चार की पावर दो बचेगा। अब चार की पावर दो होता कितना आपको, चार चौको सोलह होता है। बच्चा अगर ध्यान से देखो इसको मैं सॉल्व करूंगा ना तो कितना बचेगा आपको, चार की पावर इकसठ ये हो गया, चार एक कितना होता है पाँच, पाँच और सोलह कितना होता है आपको इक्कीस होता है। इतनी बात समझ गए। आपके सामने जो भी आंसर आया बच्चा वो कितना आया, चार की पावर इकसठ इंटू इक्कीस आया। आप मुझे बताओ ऑप्शन से देखो ये किससे विभाजित होगी। आपने कहा ऑप्शन नंबर ए लेता हूं ना, अगर मैं तीन से भाग करता हूं तो ये तीन से कट जाता है क्या, आपको क्या बिल्कुल कटेगा। देखो तीन सते इक्कीस, समझ रहे हो ना बात को? तो ये जो आंसर होगा इसका कितना होगा, आपको option number A is the right answer. जब भी इस टाइप से सवाल आएंगे ना तो आपको यहाँ पर ही देखने को मिल जाएगा कि ये देखो 21 जो है ना बच्चा वो तीन सत्ते इक्कीस होता है, यानी कि ये नंबर जो है बच्चा वो तीन से भी कटेगा और सात से भी विभाजित होगी, और साथ ही साथ दो से तो कट ही रहा क्योंकि दो की पावर बहुत दे, दे रखी है ना। I hope दोस्तों आपको क्वेश्चन नंबर पाँच बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर छह की। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर छह आपके सामने ये रहा, बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है। क्या कह रहा है कि यदि सौ और हजार के बीच के किसी पूर्णांक के अंकों का योगफल उसी संख्या से घटाया जाए तो परिणाम सदैव होता है। आपको बताना यह है कि किससे सदैव परिणाम होता है, यानी कि छह से विभाज्य होगा कि नौ से होगा कि दो से होगा कि पाँच से होगा। इतनी बात समझ गए। आपसे बोला गया कि सौ और हज़ार के बीच किसी भी पूर्णांक को ले लो, पहले सौ और हज़ार के बीच आपके बच्चा जो भी मन में आए वो पूर्णांक ले सकते हो। मैंने बोला थोड़ी देर के लिए मैं मान ले रहा हूं कि एक सौ एक पूर्णांक मैंने ले लिया है। अब कह रहा है कि अंकों का योगफल कर दो। अंकों का योगफल यानी एक प्लस जीरो एक ही होगा, एक प्लस एक कितना होगा दो, यानी कि अंकों का योगफल कितना आया बच्चा दो आया। ठीक है, संख्या से घटाया जाए यानी कि संख्या मैंने क्या ली थी एक सौ एक, इसी से अगर आप घटा दोगे तो परिणाम सदैव किससे विभाजित होगा आपको यही तो बताना है। एक सौ एक में अगर आप दो घटाओगे बच्चा कितना आएगा, आपको निन्यानवे आएगा, और निन्यानवे बच्चा हमेशा किससे करता है, आपको देखो छह से करता है क्या निन्यानवे, आपको अगर नहीं करता है बच्चा, आपको अगर दो से भी नहीं करता ना पाँच से करता है, यानी कि निन्यानवे जो है बच्चा वो किससे कटेगा, नौ से कटेगा, यानी कि option number B is the right answer. बच्चा आपके मन में जो भी पूर्णांक बीच में आ रहा है ना, सौ और हजार के बीच में कुछ भी पूर्णांक ले सकते हो। मैंने बोला पाँच सौ एक ले लेते हैं, पाँच सौ एक बच्चा अगर आप लोगे तो आप मुझे तो इसके अंकों का योगफल है कितना, आपको पाँच एक छः होगा। ठीक है, अब मुझे तो ग्यारह में से छः घटेगा कितना बचेगा आपको पाँच, यहाँ कितना है नौ और ये कितना रहेगा चार, चार सौ पचानवे आएगा। अब देखो ये हमेशा नौ से विभाजित होगा, कैसे, नौ से काटोगे बच्चा नौ अपना कितना होता है पैंतालीस, फिर चार बचेगा, फिर नौ अपना पैंतालीस, यानी कि आप सौ और हज़ार के बीच में कुछ भी पूर्णांक लोगे ना, और जो भी पूर्णांक लोगे उनके अंकों का योगफल करने पर जो पूर्णांक आपने लिया उसी में से घटाओगे ना, तो हमेशा बच्चा वो नंबर जो होगा वो नौ से विभाज्य होगा। I hope दोस्तों आपको क्वेश्चन नंबर छह बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सात की। तो दोस्तों ये रहा क्वेश्चन नंबर सात, बहुत ही आसान सवाल है। क्या कह रहा है कि यदि स्टार तीन सौ इक्यासी संख्या ग्यारह से विभाज्य है तो स्टार के स्थान पर अंक है। दोस्तों बहुत ही आसान सवाल है। सबसे पहले आपको ग्यारह की डिविजिबिलिटी समझना होगा। ग्यारह की विभाजकता का नियम होता क्या बच्चा, बहुत ही ध्यान से समझिएगा। आपको कुछ नहीं करना, ऑड प्लेसेस का सम माइनस के इवन प्लेसेस का जो सम है ना बच्चा, वो या तो जीरो होना चाहिए या ग्यारह का मल्टीपल होना चाहिए, तभी वो नंबर हमारा ग्यारह से कटेगा। ऑड प्लेसेस का मतलब समझे, विषम स्थान का सम, जो नंबर जैसे एक पे आता है, फिर तीन पे आता है, फिर पांच स्थान पे आता है, तो ऐसे नंबर्स जो स्थान होते हैं ना वो क्या होते हैं, ऑड प्लेसेस होते हैं। इसी प्रकार से इवन प्लेसेस का समझे, जैसे दूसरे नंबर पर जो आता है, फिर चौथे नंबर पर आता है, इस टाइप से जो नंबर्स होते हैं, स्थान होता है, वो इवन प्लेसेस का होता है। तो कहने का मतलब ये हुआ ऑड प्लेसेस का सम माइनस इवन प्लेसेस का सम या तो जीरो होना चाहिए, ग्यारह का मल्टीपल होना चाहिए, तभी वो नंबर हमारा ग्यारह से कटेगा। इतनी बात समझ गए। आपके सामने नंबर क्या दे रखा बच्चा, आपके सामने नंबर दे रखा है स्टार थ्री एट और वन दे रखा है। आप मुझे तो ऑड प्लेसेस का सम होगा क्या? आपको ये पहले स्थान पे आएगा तो ये ऑड है। ऑड प्लेसेस का सम एक प्लस तीन कितना होता है? आपको चार होता है। फिर माइनस करना पड़ेगा क्या? इवन प्लेसेस सम आठ प्लस स्टार, यानी कि आठ प्लस क्या होगा? स्टार होगा। आप मुझे तो ये जो वैल्यू है ना, ये बच्चा कितनी होनी चाहिए? आपको जीरो होनी चाहिए, तभी वो नंबर हमारा ग्यारह से कटेगा कटेगा। इतनी बात समझ गए। आप मुझे तो स्टार की वैल्यू मैं यहाँ क्या रख सकता हूँ? आपको या तो वैल्यू जीरो होनी चाहिए या ग्यारह का मल्टीपल होना चाहिए। इतनी बात समझ गए। स्टार की जगह पर आप क्या रखो, अगर आप जीरो रखोगे तो चार माइनस आठ कितना बनाएगा? आपको माइनस का चार बनाएगा, खत्म हो जाएगा। आपको चाहिए या जीरो या ग्यारह का मल्टीपल चाहिए। इतनी बात समझ गए। आप मुझे तो अगर आप एक रखते हो स्टार की जगह पर, आठ है कितना होगा? नौ, चार में से नौ जाएगा कितना बचेगा? आपको पाँच, ये भी नहीं होगा ग्यारह का मल्टीपल। अगर आप पाँच रखते हो तो आठ पाँच तेरह हो जाएगा, तेरह में से चार जाएगा माइनस का कितना नौ बचेगा, ये भी नहीं होगा। तीन ऑप्शन गलत हो गए तो ऑप्शन नंबर डी की सही होना इसकी मजबूरी हो जाती। कैसे? अगर आठ प्लस सात रखोगे कितना हो जाएगा? पंद्रह, यानी कि आपके सामने जो बच्चा आया चार माइनस का पंद्रह आया, और ये आया कितना आंसर आपको माइनस का ग्यारह आया। आपको इस बात का कोई फर्क नहीं पड़ता वो नंबर हमारा माइनस का है या प्लस का है, इतनी बात समझ गए। लेकिन होना जरूर चाहिए, या तो जीरो होना चाहिए या ग्यारह का मल्टीपल होना चाहिए। देखो ग्यारह का मल्टीपल है ग्यारह इंटू वन, यानी कि ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह का मल्टीपल करें या, या कह लें कि ऐसा नंबर होना चाहिए जो ग्यारह से कट जाए, तभी वो नंबर ग्यारह की डिविजिबिलिटी कहलाता है। इतनी बात समझ गए। तो यहाँ आया कितना? माइनस ग्यारह। तो आप कंफ्यूज मत हो जाना कि ये नंबर अगर माइनस में है तो क्या ग्यारह का मल्टीपल होगा? बिल्कुल होगा। माइनस और प्लस से आपको कोई फर्क नहीं पड़ता है। इतनी बात समझ गए। नंबर होना चाहिए तो हमारा जीरो या ग्यारह का मल्टीपल होना चाहिए। I hope दोस्तों आपको क्वेश्चन नंबर सात बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर आठ आपके सामने ये रहा, बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है। क्या कह रहा है, यदि कोई संख्या ग्यारह और तेरह दोनों से विभाज्य हो तो वह निम्न में से किस प्रकार की होगी? आपके सामने ऑप्शन लिखे हैं, ग्यारह प्लस तेरह से विभाज्य होगी, तेरह माइनस ग्यारह से विभाज्य होगी, ग्यारह इंटू तेरह से विभाज्य होगी और चार सौ उनतीस से विभाज्य होगी। इतनी बात समझ गए। आपके सामने जैसा ही ये सवाल आया ना तो बच्चा आपको सोचना नहीं पड़ेगा, ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। कैसे? आप मुझे तो थोड़ी देर के लिए मैं एक एग्जांपल समझाता हूं। जैसे मैंने लिखा मान लो यहाँ की पंद्रह की डिविजिबिलिटी आपको बनानी है, तो आप क्या करते हो बच्चा, ऐसा नंबर जो हमारा तीन से कटना चाहिए और ऐसा नंबर बच्चा जो हमारा पाँच से करना चाहिए, अगर दोनों से कटेगा ना तो तभी वो नंबर हमारा पंद्रह से कटेगा। ठीक उल्टा ये सवाल दे रखा है। आप मुझे तो ऐसा नंबर जो ग्यारह और तेरह से कटेगा, ग्यारह और तेरह दोनों से कटना चाहिए, इसका मतलब ठीक इसका उल्टा नंबर ये क्या होना चाहिए आपको कि पंद्रह कैसे आया, आपको तीन इंटू पाँच करने पर आया, यानी कि ग्यारह और तेरह से अगर दो नंबर्स कटते हैं तो ग्यारह इंटू तेरह करने पर ही हमको डिविजिबिलिटी समझ में आएगी। वो नंबर जो होगा बच्चा वो ग्यारह और तेरह, ग्यारह और तेरह के मल्टीप्लाई को ही काटेगा, ग्यारह और तेरह से ही विभाज्य होगा। इतनी बात समझ गए आप मुझे। तो यदि कोई संख्या ग्यारह से कट रही है और तेरह से कट रही है तो सीधा सीधा मतलब ये हुआ कि ऐसा नंबर होगा जो ग्यारह इंटू तेरह से मिलकर बना होगा। इतनी बात समझ गए। कोई फिक्स नंबर नहीं हो सकता। जैसे यहाँ लिखा चार सौ उनतीस, इसके अलावा भी बहुत सारे नंबर्स होंगे जो ग्यारह और तेरह दोनों से कट जाएंगे, तो यहाँ किस कोई फिक्स वैल्यू नहीं होगी। इसका मतलब ऑप्शन नंबर डी तो बिल्कुल नहीं हो सकता। और ग्यारह प्लस तेरह का कोई मतलब ही नहीं। देखो ग्यारह प्लस तेरह करोगे कितना होगा, आप कहोगे चौबीस होगा। चौबीस क्या ग्यारह से करता है या तेरह से करता नहीं करता ना, तो ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर बी तो बेकार के दिए गए थे। सिर्फ आपको इतना ही सोचना है, अगर कोई नंबर ग्यारह और तेरह दोनों से विभाज्य है तो इसका मतलब वो संख्या जो होगी इन दोनों के प्रोडक्ट से भी विभाज्य होगी। I hope दोस्तों आपको समझ में आया होगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नौ की। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर नौ आपके सामने ये रहा, बहुत ही आसान सवाल है। क्या कह रहा है कि यदि स्टार एक ऐसा अंक है जिसके कारण आपके सामने ये संख्या दे रखी ना को ग्यारह से विभाजित किया जा सकता है, ठीक है, तो बताना ये कि स्टार कौन सा अंक है। आप मुझे तो आपके सामने नंबर्स क्या लिखा है, आपके सामने संख्या लिखी फाइव एट टू फोर और स्टार लिखा है, यानी कि आपको बताना स्टार की जगह पर ऐसा कौन सा नंबर होगा, अगर मैं यहाँ रख दूंगा तो वो नंबर जो होगा बच्चा वो ग्यारह से विभाजित होगा। आपको पता है कि ग्यारह की डिविजिबिलिटी होती क्या, आपको कोई और प्लेसेस का सम, यानी कि इसमें ये जोड़ेंगे दो, दो प्लस कितना होता है पाँच, दो प्लस पाँच कितना होता है आपको सात, सात प्लस स्टार माइनस का इवन प्लेसेस का सम, यानी कि इवन प्लेसेस सम आठ चार बारह, ठीक है। ये जो होना चाहिए बच्चा कितना होना चाहिए, या तो जीरो होना चाहिए या ग्यारह का मल्टीपल होना चाहिए। अब आपके सामने ऑप्शन है ना, ऑप्शन रख के देख लो ना। आपको पता है कि बारह माइनस करना है तो यहाँ स्टार की जगह पर क्या होना चाहिए, आपको सात प्लस पाँच कितना होता है बारह, बारह माइनस बारह करोगे तो जीरो मिलेगा, अगर जीरो मिलेगा तो वो नंबर हमारा ग्यारह से विभाजित हो जाएगा, यानी कि option number C is the right answer. बाकी ऐसा कोई सा भी ऑप्शन नहीं है जो रखने पर ग्यारह का मल्टीपल या जीरो दे। I hope दोस्तों आपको क्वेश्चन नंबर नौ बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर दस की। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर दस आपके सामने ये रहा, क्या कह रहा है कि यदि संख्या आपके सामने संख्या दे रखी है ना, संख्या जो है बच्चा वो ग्यारह से विभाजित हो तो लुप्त अंक यानी कि स्टार का मान क्या होगा। बहुत ही आसान सवाल है, ग्यारह से विभाज्य है, मैंने बताया ग्यारह की डिविजिबिलिटी होती क्या। सबसे पहले संख्या लिख लेते हैं, क्या लिखा बच्चा four eight three two seven star और आठ। मैंने बोला कि ऑड प्लेसेस का सम, यानी कि एक अंक को ढोल कर ऑड प्लेसेस मिलता है। आठ प्लस सात कितना होता है पंद्रह, पंद्रह तीन कितना होता है अठारह, अठारह चार कितना होता है बाईस, बाईस के बाद में माइनस के इवन प्लेसेस का सम, स्टार को छोड़ जाएंगे, star plus two, star plus two रहेगा, टू प्लस एट कितना होगा दस, आगे तो कोई नंबर है नहीं, यानी कि दस प्लस कितना हो जाएगा स्टार हो जाएगा। इतनी बात समझ गए आप। मुझे तो बाईस में ऐसा मैं क्या घटाऊंगा स्टार की वैल्यू रखने पर जो कि मुझे जीरो मिले या ग्यारह का मल्टीपल मिले। आपको कोई ऑप्शन रखते हैं, दस प्लस पाँच कितना होता है पंद्रह, बाईस में से पंद्रह घटाओगे कितना मिलेगा सात, आपको कि ग्यारह का मल्टीपल नहीं मिला। अगर आप तीन रखोगे दस तीन कितना होता है तेरह, बाईस में से अगर तेरह जाएगा बच्चा कितना बचेगा नौ, ये भी जीरो और ग्यारह का मल्टीपल नहीं मिला। आप कहोगे दो रखते हैं, दस दो कितना होता है बारह होता है बच्चा, बाईस में से अगर बारह घटाओगे कितना मिलेगा दस, ये भी मल्टीपल नहीं मिलेगा। आप कहोगे अगर एक रखते हैं तो दस प्लस एक कितना होता है ग्यारह, यानी कि बाईस में से बच्चा अगर आप ग्यारह घटाओगे ना तो हमको कितना मिलेगा, आपको ग्यारह मिलेगा।
इसका मतलब अगर 11 है क्या आपको कि 11 का मल्टीपल है, या तो यहाँ पर जीरो मिलना चाहिए या 11 का मल्टीपल मिलना चाहिए, तभी वो नंबर हमारा बच्चा 11 से विभाजित होगा। यानी कि इसका आंसर जो होगा स्टार की जगह पर आप क्या रखोगे, आप कहोगे ऑप्शन नंबर डी रखेंगे। इतनी बात समझ गए। पहली बात तो इसको चेक करने की जरूरत थी नहीं, क्योंकि आपने तीन ऑप्शन गलत कर दिए थे, तो चौथे की सही होना इसकी मजबूरी हो जाती है। I hope दोस्तों आपको क्वेश्चन नंबर 10 बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 11 की। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 11 आपके सामने ये रहा, क्या कह रहा है कि यदि आपके सामने नंबर दे रखा है ना 11 से भाज है तो ए का मान होगा। बहुत ही आसान सवाल है, कैसे करेंगे? आपको सबसे पहले नंबर लिख लेते हैं, फिर देखेंगे ऑड प्लेसेस का सम करेंगे माइनस इवन प्लेसेस का सम करेंगे, तो देखेंगे जीरो आ रहा ग्यारह आ रहा, क्या करना पड़ेगा एक ही वैल्यू रखने के लिए। आप मुझे तो देखो odd places sum A plus A कितना होगा, two A, two A plus three कितना हो जाएगा आपको, टू ए प्लस थ्री हो जाएगा। ये ऑड प्लेसेस का सम हो गया, माइनस का इवन प्लेसेस सम यानी कि छः और आठ कितना होता है चौदह, चौदह और सात कितना होता है इक्कीस। इतनी बात समझ गए आप। मुझे तो ये बच्चा जो होना चाहिए वो तो या तो जीरो होना चाहिए या ग्यारह का मल्टीपल होना चाहिए। आप मुझे तो एक ही वैल्यू अगर आप छः रखते हो तो छः दूनी कितना होता है बारह, बारह तीन कितना होता है पंद्रह, पंद्रह में से अगर इक्कीस जाएगा माइनस का छः मिलेगा, जीरो और ग्यारह का मल्टीपल नहीं मिल रहा है। हालांकि माइनस और प्लस डिपेंडेंट नहीं होता ना, इतनी बात समझ गए। आप मुझे तो तीन रखोगे, देखो तीन दूनी छः, तीन नौ, इक्कीस में से अगर आप नौ घटाओगे कितना मिलेगा बारह, ये भी नहीं मिलेगा, खत्म हो जाएगा। देखो नौ रखोगे ना बच्चा, नौ दूनी कितना होता है अठारह, अठारह तीन कितना होता है इक्कीस। अब इक्कीस में से अगर आप इक्कीस घटाओगे ना तो कितना मिलेगा जीरो मिलेगा, यानी कि ये नंबर जो होगा वो फिर ग्यारह से विभाज्य हो जाएगा, यानी कि इसका जो आंसर होगा बच्चा वो कितना होगा, option number C is the right answer. बहुत ही आसान सवाल है, I hope दोस्तों आपको समझ में आया होगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर बारह की। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर बारह आपके सामने ये रहा, बहुत ही आसान सवाल है। क्या कह रहा है, एक दो अंकीय संख्या को दो बार साथ साथ लिखकर एक चार अंकीय संख्या बनाई गई है, यानी कि दो अंकी कोई संख्या होगी उसको दो बार साथ साथ लिखेंगे तो चार अंकियों की संख्या बनाएगी। यथा मतलब इस प्रकार से, जैसे पच्चीस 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 दो अंकों की है, इसको दो बार एक बार और लिख दिया तो चार अंकों की संख्या बन गई। इसी प्रकार से बत्तीस बत्तीस, ठीक है। यदि इसी प्रकार बनी कोई भी संख्या सदैव किस संख्या से विभाजित होगी? आप मुझे बताओ, जब भी इस टाइप की संख्या बनेगी तो हमेशा किस नंबर से सदैव विभाजित होगी? आपके सामने ऑप्शन रखे ना, ऑप्शन देखो, option number D is the right answer. कैसे आपको अगर देखो ध्यान से, जैसे मैंने बोला कि यहाँ पर दो अंकों की संख्या क्या है, ए बी है, ठीक है। अगर आप मुझे तो ए बी में अगर आप 101 का गुणा करोगे ना तो कितना आएगा आपको, ए बी एकम एक बी, इधर से गुणा करेंगे ना, देखो ए बी ये आ गया, फिर ए बी एकम ए बी, यानी कि ए बी ये आ गया। देखो वही नंबर मिल गया जो हमको यहाँ दिया गया एग्जाम्पल में, यानी कि सदैव जो होगी बच्चा वो 101 से पूर्णतः विभाजित होगी, ना तो ये सात से कटेगी, ना 11, ना 13 से कटेगी। इतनी बात समझ गए, किससे कटेगी, हमेशा 101 से पूर्णतः विभाजित होगी। और एक चीज ध्यान रखना, कभी कभार ऑप्शन डी में कुछ इस प्रकार से लिखकर आता है, मान लो सबसे आपको 101 ना देकर आपसे ये भी लिख कर आ सकता है कि यहाँ पर लिखा हो कि आप मान लो उसकी सबसे छोटी, सबसे छोटी, सबसे छोटी तीन अंकीय अभाज्य संख्या, अभाज्य संख्या। कहने का मतलब ये हुआ, अगर आपके ऑप्शन में मान लो डायरेक्ट 101 नहीं आया तब आप नहीं समझ पाओगे ना। अगर ऑप्शन में 101 की जगह पर ये आ जाए कि सबसे छोटी तीन अंकीय अभाज्य संख्या, तब आपके सामने ये सवाल जो है थोड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा, सोचने पर मजबूर हो जाओगे। आप मुझे तो सबसे छोटी तीन अंकीय अभाज्य संख्या होती कितनी है, आपको के बच्चा कितनी होती है, 101 होती है। यानी कि 101 ऐसा नंबर है, यदि मैं इसमें दो डिजिट के नंबर्स का मल्टीप्लाई करूंगा ना, कोई भी दो डिजिट के नंबर्स का मल्टीप्लाई करोगे ना तो वो चार डिजिट का बन जाता है, वही दो डिजिट दोबारा से रिपीट हो जाता है। देखो ए बी एकम कितना होगा, ए बी होगा, क्योंकि जीरो की जगह पर ए ले लेगा, फिर ए बी एकम कितना होगा, ए बी होगा, यानी कि चार डिजिट का बन जाएगा, हर दो डिजिट मतलब कि आपस में एक बार रिपीट और हो जाएगा। I hope दोस्तों आपको क्वेश्चन नंबर बारह बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह की। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर तेरह आपके सामने ये रहा, बहुत ही आसान सवाल है। क्या कह रहा है कि यह दिया गया है कि दो की पावर बत्तीस प्लस वन किसी संख्या से पूर्णतः विभाजित होता है, उसी संख्या द्वारा निम्नलिखित संख्याओं में से कौन सी संख्या निश्चित रूप से पूर्णतः विभाजित होगी। आपके सामने संख्या के बारे में बोला नहीं गया, लेकिन आपसे ये बोला गया कि आपको को दिया क्या गया, दो की पावर बत्तीस प्लस वन जो है ना बच्चा, वो किसी ना किसी संख्या से पूर्णतः विभाजित होता है। मैं थोड़ी देर के लिए मान ले रहा हूं कि क्योंकि मुझे मानने का अधिकार है, आप मुझे तो मैं मान ले रहा हूं कि मान लो वो संख्या जो है ना मैक्सिमम पॉइंट पर क्या हो सकती है, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो सकती है, आपको अगर ज़्यादा से ज़्यादा इसी के बराबर हो सकती है, यानी कि मान लो वो संख्या दो की पावर बत्तीस प्लस वन ही है, तभी तो वो नंबर एक दूसरे को काट पाएगा। इतनी बात समझ गए। मैंने संख्या मान ली दो की पावर बत्तीस प्लस वन, तो आप क्या कह रहा, उसी संख्या द्वारा निम्नलिखित संख्याओं में से कौन सी संख्या निश्चित रूप से पूर्णतः विभाजित होगी। आप मुझे तो आपके सामने ऑप्शन दे रखे हैं, आप कहोगे ऑप्शन नंबर सी और ऑप्शन नंबर डी तो बिल्कुल ही गलत हो जाएगा। अगर ये संख्या दो की पावर सोलह प्लस वन होती तो आप मुझे बताओ, अगर आप किससे भाग कर रहे हो, आप कह रहे हो दो की पावर बत्तीस प्लस वन से भाग कर रहे हो, तो ये क्या कटेगी? आप कहोगे यहाँ देखो हर जो है ना वो बड़ा है, क्योंकि अंश कितना है दो की पावर सोलह, हर कितना दो की पावर बत्तीस, देखने से बड़ा लग रहा ना, जब हर बड़ा है अंश छोटा है तो संख्या कटेगी नहीं, यानी कि पूर्णतः विभाजित नहीं होगी। तो दो ऑप्शन तो डायरेक्टली गलत हो गए। इतनी बात समझ गए। अब बात करेंगे बी और ए में। आप मुझे तो ए नंबर को अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो बहुत ही आसान सवाल है। क्या कह रहा है ऑप्शन नंबर ए, दो की पावर छियानवे प्लस वन। अब मुझे तो दो की पावर छियानवे प्लस वन होता क्या है, आप अगर थोड़ा ध्यान से सोचोगे ना तो दो की पावर छियानवे है क्या, आपको अगर दो की पावर छियानवे जो है ना बच्चा, वो दो की पावर बत्तीस की पावर जो है ना बच्चा कितनी है, आपको अगर तीन है, क्योंकि आप मुझे तो बत्तीस की पावर तीन लिख सकता हूँ ना, बत्तीस तिया कितना होता है छियानवे, छियानवे को मैं बत्तीस की पावर तीन, क्योंकि पावर का आपस में मल्टीप्लाई होता है, इतनी बात समझ गए। प्लस क्या है आपको वन है, वन को मैं थोड़ी देर के लिए लिख दे रहा हूँ क्यू। आप मुझे तो आपके सामने ये दिख रहा है ना बच्चा, ये क्या दिख रहा है आपको, ए क्यू दिख रहा है, और ये दिख रहा है बच्चा आपको बी क्यू दिख रहा है। अब A cube plus B cube होता क्या आपको, ए प्लस बी होता है कोष्टक में ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर माइनस का ए बी होता है। इतनी बात समझ गए। अब ए प्लस बी है क्या आपको दो की पावर बत्तीस प्लस वन है, यानी कि ए प्लस बी है क्या आपको दो की पावर बत्तीस प्लस वन है, यानी कि आपको दो की पावर छियानवे प्लस वन में दो की पावर बत्तीस प्लस वन एक मिल रहा है और कोष्टक में समथिंग मिल रहा है। इसका मतलब मैं कह सकता हूं कि ये नंबर जो है ना बच्चा वो दो की पावर बत्तीस प्लस वन से डायरेक्ट विभाज्य होगा। अब यानी कि दो की पावर बत्तीस प्लस वन, दो की पावर बत्तीस प्लस वन कट जाएगा। इसका मतलब ये संख्या जो है वो पूर्णतः विभाजित हो जाएगी, यानी कि option number A is the right answer. बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है, आई होप दोस्तों आपको समझ में आया होगा। यहाँ देखो दो की पावर तैंतीस, कुछ ना कुछ सोच कर आप कर सकते थे। यहाँ देखो दो की पावर कुछ भी होगी, लेकिन आप मुझे तो दो दूनी चार दूनी आठ होता है, आपको कभी सात थोड़ा ना मिलेगा, इसका मतलब विवाद नहीं होगा। आप मुझे तो दो की पावर बत्तीस प्लस वन, आप मुझे तो हमेशा ऑड नंबर मिलेगा, इसका मतलब आप कहोगे इवन नंबर कहाँ से विभाजित होगा, ऑप्शन नंबर बी भी गलत हो जाएगा, समझ गए। तो ऑप्शन नंबर एक ही सही होना इसकी मजबूरी हो जाती है। आई होप दोस्तों आपको क्वेश्चन नंबर तेरह बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह की। तो दोस्तों ये रहा क्वेश्चन नंबर चौदह, बहुत ही आसान सवाल है। क्या कह रहा है कि वह सबसे बड़ी संख्या जिससे व्यंजक, आपके सामने ये व्यंजक दे रखा है ना, प्रत्येक प्राकृतिक संख्या n के लिए पूर्णतः विभाजित होगा। प्राकृतिक संख्या क्या होती है, मैंने बोला n की वैल्यू कहाँ से स्टार्ट होती है, आपको वन टू थ्री इस टाइप के जो नंबर्स होते हैं वो क्या होते हैं, प्राकृतिक संख्या होती है। आपके सामने कह रहा है कि जो व्यंजक है ना वो प्रत्येक प्राकृतिक संख्या n के लिए पूर्णतः विभाजित होगा। आप मुझे तो व्यंजक में पहले n की वैल्यू वन रख के देख लो, वन की पावर फोर करोगे कितना आएगा आपको, वन आएगा। यहाँ देखो सिक्स आएगा, यहाँ कितना आएगा ग्यारह, फिर कितना आएगा सिक्स, फिर कितना आएगा चौबीस। अब मुझे तो कितना होगा चौबीस छः कितना होता है तीस, ठीक है, तीस छः छत्तीस, छत्तीस और बारह कितना होता है आपको अड़तालीस होता है, यानी कि एन की वैल्यू वन रखने पर मुझे कितना मिला अड़तालीस। अब मुझे बताओ प्रत्येक संख्या एन के लिए विभाजित होगा, पूर्णतः विभाजित होगा। अब मुझे तो यहाँ किससे पूर्णतः विभाजित होगा, आपको आठ छः अड़तालीस, चौबीस दूनी अड़तालीस, बारह चौको अड़तालीस और अड़तालीस एकम अड़तालीस, सभी से पूर्णतः विभाजित हो रहा है जब एन की वैल्यू वन रखेंगे। आपसे कह रहा है वह सबसे बड़ी संख्या, सबसे बड़ी संख्या कौन सी हो जाएगी आपको ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अभी कंफर्म नहीं कह सकते आप, मुझे बताओ एन की वैल्यू पहले दो रख लो, दो रखोगे दो दूनी चार दूनी आठ दूनी कितना होता है सोलह होता है, ठीक है, दो दूनी चार दूनी आठ, आठ छः कितना होता है आपको अड़तालीस होता है, दो दूनी चार और ग्यारह चौको कितना होता है चौवालीस, प्लस दो छः कितना होता है बारह, प्लस कितना होता है चौबीस। अब देखो ध्यान से चौबीस और बारह कितना होता है आपको छत्तीस होता है। सोलह और चौवालीस की बात करेंगे, चौवालीस छः कितना पचास, दस कितना होता है साठ, और प्लस अड़तालीस करेंगे, साठ प्लस अड़तालीस कितना होता है एक सौ आठ, एक सौ आठ प्लस छत्तीस करोगे कितना आएगा बच्चा आपको एक सौ चौवालीस होता है। अब एक सौ चौवालीस यहाँ पर इसका आंसर आया है, एक सौ चौवालीस है क्या आपको, एक सौ चौवालीस जो है बच्चा वो कितना है आपको अड़तालीस इंटू तीन है, ठीक है। तो हर बार जो नंबर्स आएगा वो सबसे बड़ी से बड़ी संख्या क्या होगी आपको अड़तालीस से पूर्णतः विभाजित होगा, चाहे कितने भी वैल्यू एन की वैल्यू रखोगे ना, हमेशा जो नंबर आएगा वो अड़तालीस का फैक्टर ही होगा।
इसका मतलब सबसे बड़ी से बड़ी संख्या क्या होगी? आपको अड़तालीस होगी। आप एन की वैल्यू थ्री रख के देख लेना, तब भी आंसर यही आने वाला है। I hope दोस्तों आपको समझ में आया होगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह की। तो दोस्तों ये रहा क्वेश्चन नंबर पंद्रह, बहुत ही आसान सवाल है। क्या कह रहा है कि हज़ार तथा पाँच हज़ार के बीच वाली कितनी संख्याएं 225 से पूर्णतः विभाजित होगी। दोस्तों ऐसी ट्रिक बता दूंगा ना, जीवन में आपका ये सवाल कभी गलत नहीं होगा। आपसे कह रहा है हज़ार तथा पाँच हज़ार के बीच वाली कितनी संख्याएं जो किससे विभाजित होगी, 225 से। यहाँ पर नंबर कुछ भी हो सकता है और यहाँ पर भी नंबर कुछ भी होगा, लेकिन कॉन्सेप्ट हमारा सेम ही रहने वाला। यहाँ कह रहा है कि हज़ार के बीच, हज़ार तथा पाँच हज़ार के बीच की बात कर रहा है, हज़ार तथा पाँच हज़ार के बीच कितनी संख्या है जो 225 से, आप कुछ नहीं करना, सब में 225 का भाग कर दो और भागफल ही सिर्फ लिखना है, शेषफल नहीं लिखना है। अब मुझे तो कितनी बार जाएगा, आपको चार बार चला जाएगा क्योंकि पाँच बार हो जाएगा ज़्यादा, यानी कि चार बार इधर जाएगा, ठीक है। अब यहाँ देखो 225 दूना कितना होता है, साढ़े चार सौ, दो सौ पच्चीस दूना साढ़े चार सौ, कितना बचा पचास, फिर पाँच सौ हो जाएगा, फिर दो सौ पच्चीस दूना कितना होता है, साढ़े चार सौ। इतनी बात समझ गए, पचास शेषफल आया, शेषफल को भूल जाओ बस। आप मुझे बताओ कितनी संख्या विभाजित होंगी किससे, 225 से। हमने 225 का भाग कर दिया, अब कितनी संख्या पूर्णतः विभाजित होगी, आपको कुछ नहीं करना, इन दोनों का अंतर जो होगा वही हमारा आंसर आ जाएगा। 22 में से 4 जाएगा, कितना बचेगा आपको 18, यानी कि option number B is the right answer. I hope दोस्तों आपको समझ में आया होगा। दोस्तों आज के लिए सिर्फ बस इतने ही 15 सवाल आपको करा रहे हैं, क्योंकि मोबाइल की जो बैटरी है ना वो हो गई है ख़त्म, आगे सवाल मैं नहीं करवा सकता हूँ, फिर कल की क्लास में हम करवाएंगे इसी के आगे। I hope दोस्तों आज का सेशन आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा। दोस्तों अगर ये सेशन पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद दोस्तों।